हमने एक बार एक व्यक्ति से पूछा, क्या कागज में आग है? उन्होंने तुरंट उतर दिया. ये भी कोई सवाल है जनाब? बिल्कुल नहीं. हमने कहा, अगर कागज में आग नहीं होती, तो माचिस की तीली से दी हुई छोटी सी आग से, कागज के बीतर से इतनी बड़ी आग कैसे निकलती? हर वस्तु में आग छिपी होती है, माचिस की तीली उस छिपी आग को देहकाती है. एक बार एक बच्चा स्कूल से लौट कर आया, और उसने पनी मा को टीचर ने दी हुई एक चिथी दी. जब मा ने चिथी पढ़ ली, तब बच्चे ने मा से पूछा, चिथी में क्या लिखा है मा? मा ने बच्चे से कहा, बेटा, टीचर ने चिथी में लिखा है, मैडम, आपका बेटा बहुत ज़्यादा बुधिमान है. हमारे पास ऐसा कोई टीचर ने, जो इतने प्रतिभावान बच्चे को पढ़ा पाएं. बेटर होगा कि आप इसके प्रशिक्षन की व्यवस्ता कही और करें. बरसो बाद, जब मा का देहान्त हो गया, ये बच्चा जो अब एक बहुत मशूर वैग्यानिक बन चुका था, मा के अंतिन संस्कार के लिए आया. सारी विधियों के पूर्ण होने के पश्चाथ, वैग्यानिक महोदाय अपनी मा के घर गए, और वहाँ टेबल के डॉवर में उन्हें सालों पुरानी वो चित्थी मिली. जैसे वो इस चित्थी को पढ़ रहे थे, उनके आखों से आसु बैने लिए. चित्थी में लिखा था, मैडम, आपका बेटा एक नंबर का बुद्धू है. हम इसे सिखा कर तंग आ चुके हैं. हम इसे स्कूल से निकाल रहे हैं. बैतर होगा कि आप इसे घर पे ही सिखाए. आखों से बैते आसुओं को पोचते हुए, वैज्ञानिक माहुदाय ने चित्थी के नीचे लिखा. जी हाँ, थॉमस एडिसन एक बुद्धू बच्चा था, जिसे उसके मा के विश्वास और समर्थन ने इतना बड़ा वैज्ञानिक बनाया. देवी और सज्जनो, हर व्यक्ती में किसी विशेश योग्यता, खुनर की आग छिपी हुई है. यदि विश्वास करने वाली कोई व्यक्ती, माचिस की वो तीली मिल जाये न, तो वो भीतर की आग बाहर निकलती है और विश्व कल्यान होता है. धूंडिये किसी ऐसे विक्ती को जो आप में विश्वास करे या बनिये वो माचिस की तीली जो किसी के भीतर छिपी उस आग को देहका है.